हेलो नमस्कार दोस्तों, कहते हैं आपका Ashish Motohub में आज रिव्यू करने वाले हैं hatchback segment की Hyundai Grand i10 Nios 2022 के बारे में। अगर आपका बजट पाँच लाख उनतालीस हज़ार एक्स शोरूम से लेकर आठ लाख पैंतालीस हज़ार एक्स शोरूम तक है तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में। अगर कलर ऑप्शन की बात की जाए तो अभी आप देख रहे हैं इसका एक्वा टील कलर, बाकी इसके अलावा इसमें आपको fairy red, polar white, typhoon silver, titan grey, ये पांच कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। एंड इसमें आपको डुअल टोन कलर का भी ऑप्शन दिया जाता है। एंड अभी आप इसका सेकंड बेस मैग्ना वेरिएंट देख रहे हैं, बाकी इसमें आपको Era, Magna, corporate edition, sports and Asta, ये चार पांच वेरिएंट आपको ऑफर किए जाते हैं। अगर आपको cng लेनी है वो भी इसमें आपको अवेलेबल कराई जाती है, वो आपको मैग्ना, स्पोर्ट्स एंड आस्था इन तीन वेरिएंट्स में आपको ऑफर की जाएगी। ऑटोमेटिक लेना है तो आपको मैग्ना, स्पोर्ट्स एंड आस्था सारे वेरिएंट्स में देखने को मिल जाती है। अगर बात करें इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही ट्रांसमिशन दिए गए हैं। 1.2 लीटर का कापा पेट्रोल इंजन आपको मिलेगा, जिसमें आपको 82 bhp की पावर और 130 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलने वाला है। बाकी cng में आपको 68 bhp की पावर और 95 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलने वाला है। माइलेज की बात की जाए तो पेट्रोल में 20 और cng में आपको 28 से 30 किलोमीटर पर केजी तक की माइलेज देखने को मिल जाएगी। ऐसे कुछ आपको रिमोट की मिलेगी, लॉक अनलॉक, बूट खोलने का बटन, फ्लिप की यहाँ पे दी जा रही है। पीछे आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का लोगो देखने को मिल जाता है। एंड जो दूसरी की है वो आपको नॉर्मल मिलने वाली है। बाकी Grand i10 nios में आपको 1 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन भी ऑफर किया जाता है। डीजल का ऑप्शन जो है यहाँ पे डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ पे आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का बड़ा सा लोगो दिया गया है। एंड जो ग्रिल आपको मिलने वाली है वो है ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में, जो कि सामने से देखने में काफी अपीलिंग लगती है। इसमें आपको डबल डीआरएस यहाँ पे दिए गए हैं बूमरैंग डिजाइन में, जो कि जब जलते हैं तो काफी अच्छे लगते हैं देखने में। एंड इसकी वजह से देखेंगे जो इसके लुक्स हैं काफ़ी वाइडर हो जाते हैं। यहाँ पे आपको डीआरएस मिलेंगे जो कि एलईडी हैं बूमरैंग डिजाइन में। हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं इसके मैग्ना वेरिएंट में। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट भी आपको इसी में देखने को मिल जाएगी। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे आपको फॉग लैम्प्स नहीं मिलते हैं मैग्ना वेरिएंट में, आप आफ्टर मार्केट इसमें लगवा सकते हैं। जब आप सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको फ्रंट फेसिया नजर आने वाला है Hyundai Grand i10 Nios का। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो इसमें आपको 167 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। वारंटी की बात की जाए तो 3 साल और 1 लाख किलोमीटर की वारंटी मिलती है आपको Hyundai की तरफ से। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप देखने को मिल जाएगा। अगर रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है पावर एंटीना। टॉप में जाते हैं तो वहाँ पे आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा। ये तो हो गई ओवरऑल फ्रंट प्रोफाइल की बात। अब चलते हैं साइड में और साइड प्रोफाइल से देखते हैं Nios के मैग्ना वेरिएंट को। तो यहाँ पे आपको 14 इंच के स्टील दिए जा रहे हैं व्हील कवर्स के साथ में। Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का लोगो यहाँ पे दिया गया है। एंड जो सस्पेंशन का ट्रेवल है देखेंगे इतना कुछ स्पेस आपको देखने को मिलेगा। अपोलो के टायर्स, यहाँ पे आपको व्हील कवर्स, Hyundai की ब्रांडिंग। टायर सेक्शन की बात करें तो 165 70 आर 14 का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाता है।
टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको 15 इंच के डायमंड कट अलॉयज ऑफर किए जाएंगे। यहाँ पे आपको फेंडर पे टर्न इंडिकेटर की placement. Outside rear view mirror की बात की जाए तो यहाँ पे आपको electrically adjustable and manually foldable ORVMs देखने को मिलते हैं एंड काफ़ी बड़े साइज में विजिबिलिटी भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है। एंड ए पिलर देखेंगे वो भी आपको बॉडी कलर यहाँ पे दिया गया है। अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की, तो अड़तीस सौ पाँच एम एम इसकी लेंथ है, सोलह सौ अस्सी एम एम इसकी विड्थ है और पंद्रह सौ बीस एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। एंड साइड से भी देखिए काफ़ी आइकॉनिक से लुक्स मिलने वाले हैं। गाड़ी के व्हील बेस की बात करें तो चौबीस सौ पचास एम एम का व्हील बेस यहाँ पे दिया जा रहा है, जिसकी वजह से स्पेस आपको काफ़ी बढ़िया मिलेगा इसके कैबिन में। एंड यहाँ पे आप देखेंगे बॉडी कलर आपको डोर हैंडल्स दिए जा रहे हैं। आप इसमें क्रोम वगैरह लगवा सकते हैं जो कि काफ़ी बेहतरीन लगेगा। बी पिलर आपको पूरा बॉडी कलर यहाँ पे दिया जा रहा है। रूप में आपको दिखा चुका हूँ, यहाँ पे आपको मिलता है पावर एंटीना। रियर व्हील्स में आपको ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक ऑफर की जाती हैं। एंड ये व्हील कवर्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं देखने में। अब चलते हैं रियर प्रोफाइल की तरफ, तो यहाँ पे आपको ग्रैंड i10 की बैजिंग देखने को मिलेगी। ब्लैक फिनिश में आपको सी पिलर दिया जा रहा है। एंड रियर से भी देखिए काफ़ी आइकॉनिक लुक्स मिलते हैं आपको Grand i10 Nios में। एंड ये इसका सेकंड बेस वेंट है, लेकिन देखने में आपको बिल्कुल नहीं लगेगा। एंड ऊपर आपको मिलता है पावर एंटीना, यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प, यहाँ पे आपको कोई डिफॉगर वगैरह नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे आपको Hyundai की ब्रांडिंग, यहाँ पे आपको Nios की बैजिंग एंड यहाँ पे आपको Grand i10 की बैजिंग दी गई है। अब बात करते हैं इसके टेल लैम्प्स की, तो वो आपको मिलेंगे हेलोजन में। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट भी आपको इसी में देखने को मिल जाती है। एंड नीचे बम्पर की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे रिफ्लेक्टर्स, यहाँ पे आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर दिए जा रहे हैं, दो पॉइंट्स आप देख सकते हैं। कोई रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको नहीं मिलेगा इसके Magna वेरिएंट में। ऐसे कुछ आपको फ्यूल फिलर कैप मिलता है। कैपेसिटी की बात कर लें तो 37 लीटर के आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं और आपको बूट स्पेस दिखाते हैं। तो यहाँ पे मिलता है आपको मैग्नेटिक बटन, जिसको प्रेस करके आप अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं। अगर स्पेस की बात की जाए तो 260 लीटर का बूट स्पेस यहाँ पे दिया गया है। अगर आप cng लेते हैं तो वो स्पेस भी पूरा तरह से खत्म हो जाएगा। यहाँ पे मिलता है आपको स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह यहाँ पे दी गई है। कोई पार्सल ट्रे आपको नहीं मिलती इसकी Magna वेरिएंट में। इन लीवर के थ्रू आप अपनी सीट को फोल्ड कर पाएंगे। 100% फोल्डेबल सीट्स हैं। फैब्रिक की सीट्स यहाँ पे आपको ऑफर की जाती है। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड का व्यू जिसको हम आगे कवर करने वाले हैं। अब चलिए इसके बूट को करते हैं बंद और चलते हैं रियर सीट्स पे और rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल्स दिए जा रहे हैं। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो वो आपको मिलेगा डुअल टोन कलर में, व्हाइट एंड ब्लैक फिनिश में। एंड यहाँ पे आपको मिलता है डोर ओपनर, नीचे आपको पाउंडर के कंट्रोल्स, स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाएगा। रियर कैबिन की बात की जाए तो इतना कुछ स्पेस आपको मिलता है रियर कैबिन में। फैब्रिक की सीट्स यहाँ पे दी जा रही हैं एंड पीछे आपको दो हेडरेस्ट दिए गए हैं जिनको आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, फिक्स्ड है ये। पूरा लेग रूम आप देख सकते हैं, तो फिक्स्ड हेडरेस्ट यहाँ पे दिए जा रहे हैं।
अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस चेक करते हैं। तो रियर सीट्स पर बैठने के बाद इतना कुछ लेग रूम आपको मिलने वाला है। आगे की जो सीट है मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट है, मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है और यहाँ पे आपको मिलते हैं रियर एसी वेंट्स। नीचे आपको ट्वेल्व का चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। तो सेकंड बेस वेंट के हिसाब से काफ़ी बढ़िया फीचर्स आपको ऑफर किए जा रहे हैं। अंदर का पूरा इंटीरियर, ऊपर आपको मिलते हैं ग्रैब हैंडल जो कि फोल्डेबल नहीं है। यहाँ पे आपको दो हेडरेस्ट, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ ये फिक्स्ड हैं। पीछे आपको कोई पार्सल ट्रे नहीं मिलती है। Rear seat belts rear passengers के लिए। ऊपर आपको मिलती है रीडिंग लाइट्स जो कि हेलोजन में है। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो डुअल टोन कलर में आपको पूरा डैशबोर्ड इंटीरियर दिया जा रहा है। सामने की तरफ आपको टूरिन का ऑडियो सिस्टम मिलेगा इसका मैग्ना वेरिएंट में। स्टीयरिंग पे आपको सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे टूरिन के रिलेटेड। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके मैनुअल ट्रांसमिशन को, इसमें आपको ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है। अब चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे और सारे फीचर्स कवर करते हैं एक एक करके। तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल्स, जैसा कि मैं आपको दिखा चुका हूँ। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो रियर की तरफ आपको फ्रंट में भी डुअल टोन कलर में डोर ट्रिम दिया जा रहा है, ब्लैक एंड व्हाइट फिनिश में। यहाँ पे आपको डोर ओपनर, यहाँ पे आपको पाउंडर के controls, lock unlock button, ORVM को एडजस्ट करने के कंट्रोल्स, नीचे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैबिन की बात की जाए तो इतना कुछ स्पेस आपको मिलेगा एंड आगे के जो दो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। एंड ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड। अगर सीट का डिज़ाइन दिखाऊं तो ऐसे कुछ आपको फैब्रिक की सीट्स मिलने वाली हैं वाइट फिनिश में। एंड यहाँ से हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं अपनी सीट्स को। नीचे आपको फ्यूल कैप ओपनर दिया गया है, यहाँ पे आपको manual A B C pedals, यहाँ से आप अपना बोनेट ओपन कर सकते हैं। ऊपर आपको हेडलाइट लेवलर, यहाँ पे आपको एसी के इवेंट्स मिलेंगे राउंड शेप में। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा नज़र आने वाला है आपको फ्रंट डैशबोर्ड। गाड़ी को ऑन करते हैं और दिखाते हैं आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो ऐसे कुछ आपको फ्लिप की मिलती है। टॉप वेट में आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन दिया जाता है, कीलेस एंट्री आपको मिलती है। अब चलिए गाड़ी को ऑन करते हैं। तो यहाँ पे मिलता है ऐसे कुछ आपको analogue instrument cluster. Left side आपको मिलता है आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको दिया गया स्पीडोमीटर जिसमें आपको 220 तक की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है। बीच में आपको छोटी सी एमआईडी दी गई जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी, सारी चेक लाइट्स दी गई इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। इस लीवर के थ्रू आप अपनी एमआईडी को कंट्रोल कर पाएंगे। Trip A, trip B, mileage range, सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। क्लस्टर के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के स्टीयरिंग की। तो यहाँ पे आपको राउंड शेप में स्टीयरिंग दिया गया है। यहाँ पे देखेंगे आपको टूरिंग के कंट्रोल्स, कॉल के कंट्रोल्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। Hyundai की ब्रांडिंग, एयरबैग की बैजिंग यहाँ पे दी गई है, सिल्वर फिनिश। अब बात करते हैं इसके एडजस्टमेंट की। तो इस लीवर के थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर पाएंगे। टेलीस्कोपिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलने वाला है। स्टीयरिंग के पीछे आपको मिलते हैं वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड आपको दिए गए हेडलैम्प्स के सारे कंट्रोल्स।
ये तो गई बात स्टीयरिंग की। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे आपको टू का ऑडियो सिस्टम दिया जा रहा है, जिसमें आपको ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। फोर स्पीकर्स आपको मिलते हैं, सारे बटन्स और नॉब्स यहाँ पे दिए गए हैं वॉल्यूम से रिलेटेड। यहाँ पे आपको हैज़र्ड लाइट का बटन, यहाँ पे आपको एसी के वेंट्स, मैनुअल एसी के कंट्रोल्स, नीचे आपको ट्वेल्व का चार्जिंग पोर्ट दिया गया है, उसी के बगल में आपको यूएसबी पोर्ट, यहाँ पे आपको काफ़ी बढ़िया सा स्पेस। एंड ये देख रहे हैं इसका five speed manual transmission automatic का भी ऑप्शन है आपके पास। यहाँ पे आपको मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ पे आपको दो कप होल्डर, पीछे आपको रियर एसी वेंट्स। अब बात करते हैं इसके ग्लव बॉक्स की, तो इसमें भी आपको डिसेंट स्पेस देखने को मिल जाता है। कूल ग्लव बॉक्स नहीं है, नॉर्मल सा मिलने वाला है। यहाँ पे आपको कुछ स्पेस। एंड ये था पूरा dashboard interior Nios Magna variant का। एंड ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर मिलेगा, ड्राइवर साइड आपको कोई वैनिटी मिरर नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे आपको माइक की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको manual day night IRVM and visibility वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है Grand i10 Nios में। पूरे इंटीरियर के बाद अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको ABS with EBD, central locking, power door locks, child safety locks, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, speed alert, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door unlock और इसमें आपको दो एयरबैग्स दिए गए हैं। अब बात करते हैं मेन चीज इसकी प्राइसिंग की। तो अभी देख रहे हैं इसके मैग्ना सेकंड बेस वेरिएंट को छह लाख नौ हजार रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है और सात लाख सत्रह हजार रुपये की आपको ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। अगर आप cng में लेते हैं इसको तो सात लाख सोलह हजार रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है और ऑन रोड लखनऊ की बात करें तो लगभग आठ लाख अड़तीस हजार रुपये की आपको ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो ये थी Grand i10 Nios अपने segment की hatchback car. कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देगा। And special thanks to SAS Hyundai Kanpur road Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Hyundai cars, visit this showroom. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा, क्योंकि आपके लिए कार से रिलेटेड वीडियो में लाता रहता हूं। तो मैं आशीष मिलता हूं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।